Hello Friends, तो कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SSRD Vlogger में। तो फ्रेंड्स, आज है संडे और तारीख है 12 दिसंबर। तो बहुत सारे व्यूअर्स जानना चाहते होंगे कि मम्मी की तबीयत कैसी है। कुछ तो कमेंट भी आए हैं कि माता जी की तबीयत कैसी है, आंटी जी कैसी हैं, तो दिखाते हैं। और बता दूं मैं अब उनको का पहले से मतलब काफ़ी ठीक है। और उनको जो है यहाँ सर में चोट आने की वजह से हेड इंजरी हुई थी और यहाँ शोल्डर का मांस मैंने बताया था ना कि फट गया है, तो अब तो काफ़ी रिलीफ है। और ये देखिए लेटी हुई हैं, तो उनको दो बेल्ट लगाई गई हैं, एक तो शोल्डर की अंदर से लगाई गई है और एक ऊपर से यहाँ से कवर की गई। तो दो दो बेल्टें लगाई गई हैं और उनको मतलब बस रेस्ट करना है, आराम करने के लिए बोला है। और दो चार दिनों में इनको दिखाने फिर से जाना है एक बार, और क्योंकि एक हफ्ता हुआ जा रहा है। शुक्रवार को हम लोग गए थे। तो यही सब जो था मैंने अपडेट दे दिया, आपको बता दिया। और अब थोड़ा बहुत जो शूट किया था, थोड़ा बहुत जैसे हॉस्पिटल का थोड़ा सा मतलब वहाँ पे शूट किया था वो मैं आपको दिखाऊंगी।
तो ये देखिए, ये लगा है मतलब बोर्ड जिस नर्सिंग होम में मम्मी को लेके गए थे। तो ये अभी नया खुला है, दो ढाई महीने <clears throat> दो ढाई महीने केवल पहले ही। तो ये डिलाइट नर्सिंग होम करके है, वैदिक गार्डन के पास। और ये देखिए मम्मी मतलब जिस दिन मैं गई थी ना उस दिन की ये फ्राइडे की रात की ये शूटिंग है, क्योंकि नींद तो मुझे आ नहीं रही थी। तो मतलब मम्मी के पास से हटने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। ये देखिए कान में मम्मी के चोट लगी है, तो यही कान से ही मम्मी के जो है ब्लड निकला था। जब मम्मी गिरी होंगी बाइक से तो कान से ब्लडिंग हुई थी, तो जिसकी वजह से मतलब कॉटन लगी हुई है कान में। और ये दूसरे दिन की शूटिंग है, सैटरडे की। तो मम्मी को ये मतलब कुछ दवाइयाँ दी जा रही हैं और उसके बाद मम्मी का बीपी और पल्स भी चेक किया गया था। और यहाँ पे मतलब धूप सामने आ रही थी खिड़की से ना, तो उसकी वजह से थोड़ी सी जो है चमक लग रही थी कैमरे पे। और ये देखिए लगा है यहाँ पे ये पल्स मीटर। तो यही इसी तरीके से सारा मतलब ट्रीटमेंट दिया गया था, तुरंत इंजेक्शन वगैरह दवाइयाँ दी गई थी, जिसकी वजह से मम्मी रात को मतलब सो गई थी। वरना मम्मी तो मम्मी मम्मी जब आई थी ना तो बिल्कुल भी बैठ बैठ भी नहीं पा रही थी। और ये देखिए उसी दिन ये दोपहर की है, तो मम्मी को मैं दाल पिला रही थी क्योंकि लिक्विड ही देना था। मम्मी मतलब बोल रही थी कि मतलब खाने के लिए मना कर रही थी, वो उनका मन नहीं कर रहा था। फिर मैं बीच बीच में उनसे बोलती जा रही थी, तो उनको दाल खिला रही थी।
और इसके बाद उसी दिन मतलब दूसरे दिन शाम को मतलब ये लगभग डेढ़ बजे की शूटिंग है तो ये यहाँ पे दूसरे हॉस्पिटल हम लोग गए थे तो वहाँ पे मम्मी का M I R M R I मतलब हुआ था। तो यही वहीं का ये मतलब अंदर तो मोबाइल लेके जाने नहीं देते तो ये बाहर का थोड़ा सा मतलब शूट किया था मैंने। तो ये देखिए रूम वगैरह जो बने तो एक में तो सिटी स्कैन होता है और दूसरे जो गेट लगा है दूसरा उसमें एम आर आई होता है। और उसके बाद फिर मैंने थोड़ी सी ये मतलब क्लिप बनाई थी और शूटिंग की थी जिस दिन हम लोग छुट्टी मतलब लेके घर आ रहे थे, मंगलवार की दोपहर की ये शूटिंग है। तो मम्मी के मतलब बाल थोड़े जो है मतलब उलझ गए थे बहुत ज़्यादा तो फिर मैं धीरे धीरे कंघे से इनको सुलझा रही थी और छुट्टी ले मतलब छुट्टी मिल गई थी, फिर बस उसी की तैयारी कर रही थी मैं। सारा सामान वगैरह सब पैक पैक कर लिया था और मंगलवार की मतलब रात में ही निकले थे हम लोग और रात में लगभग वही घर पहुँचते पहुँचते साढ़े ग्यारह मतलब बज गए थे। और ये देखिए हम लोग मतलब रास्ते में वहाँ से निकले हैं हॉस्पिटल से मतलब नर्सिंग होम से। और थोड़ी सी रास्ते की भी शूटिंग कर ली थी मैंने। तो हम लोग वापस आ रहे हैं। और वापस मतलब आने के बाद फिर रात में तो कुछ किया ही नहीं और सुबह फिर सारे कपड़े वगैरह धुले जितने भी हॉस्पिटल के थे। बहुत सारे कपड़े इकट्ठे हो गए थे। तो सारे कपड़े वगैरह धुले जब आपने पिछली वीडियो देखी थी तो वो मतलब उस इसी के आगे की थी, यानी कि बुधवार की, जो मैंने वो कुकर में चावल ख़राब हो गए थे क्योंकि मैंने नहा मतलब कपड़े धुले फिर नहाया, उसके बाद जब खाना बनाने गई तब भी मतलब देखा कुकर में चावल ख़राब हो चुके थे, ध्यान ही नहीं रहा बिल्कुल। तो वही पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बोर्ड लगा हुआ है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भाषा विश्वविद्यालय लखनऊ। और टैक्सी से मतलब हम लोग वापस आए थे, टैक्सी से ही मम्मी को लेके भी गए थे और टैक्सी करके ही वापस भी मतलब लेके भी आए, क्योंकि टैक्सी में मतलब थोड़ा सही रहता है और जैसे कोई दिक्कत परेशानी या फिर होती है ना तो फिर टैक्सी से जाना सही रहता है। तो ये देखिए हम लोग वापस आते हुए और मैं चार पाँच दिनों से नहाई नहीं तो फिर चेहरा जैसे अजीब सा हो गया ना, और हॉस्पिटल में सो भी नहीं पाई, सही से नींद भी नहीं पूरी हुई। और ये देखिए वापस आने के बाद ये सुबह का नज़ारा है। <clears throat> सारे कपड़े मैंने निकाल के रखे और फल वगैरह ये सब हॉस्पिटल से मतलब हॉस्पिटल के थे ना तो फिर मैंने सब धुलने के लिए सब निकाल के सारी चीज़ें रखी हैं। फिर मतलब हॉस्पिटल से आओ ना तो फिर बिना धुले कुछ मन नहीं करता, तो फिर ये सारे कपड़े मैंने गर्म पानी करके गर्म पानी में ही धुले थे।
तो ये थोड़ी छोटी छोटी सी क्लिपें मैंने शूट की थी, ज़्यादा नहीं शूट कर पाई थी। और वैसे भी मतलब शूट शूटिंग करने का ही टाइम बिल्कुल नहीं मिल पा रहा है तो फिर एडिटिंग कहाँ से हो पाएगी? क्योंकि फिर मम्मी का भी ध्यान रखना ज़रूरी है ना। हाँ क्योंकि तो क्योंकि इस समय मतलब थोड़ा शूटिंग करना अच्छा भी नहीं लगता है, मन भी नहीं करता है। तो देखती हूँ आगे कोई अगर वीडियो बन पाएगी तो मैं ज़रूर डालूँगी। नहीं तो बस फिर लेकिन मेरा इस इस समय जो है पूरा फोकस मम्मी पे ही, मम्मी का बस ध्यान रख रही हूँ मैं। क्योंकि उनके मतलब उनके पास हर समय मतलब एक लोगों का होना बहुत ज़रूरी है और फिर दिक्कत हो जाती है ना। तो मम्मी का ध्यान पहले, बाकी सब बाद में।